बिस्मिल्ह रमाने रहीम, अस्सलाम वालेकूम, महरीन के पकवान में वेलकम, कैसे हैं आप लोग, आपको अपने घरों में खुश हो अबाद रखें, आमीन, आज हम बना रहें, वेजिस, लोकडाउन, रेसिपी बना रहें, रमजान बहुत मुबारक हों आप सबको, आपको हमारे सारे घरों को अल्ला ताला दुबारा से खुश हो अबात कर दे, और हमारे घरों में रह्मते और बरकते दे, और इते सब लोग हसी खुशी इद मनाएं, आमीन, तो चलें फिर ये बनाते हैं, हमने चार अलू लिए और इसको हमने धो के भीगो दिया था, ताकि इसमें जितना भी मिट्टी हो, वो निकल जाए, लेकिन ये जो अंदर इसके डीपली खाने हैं, तो इसमें से हम निकालने के लिए हमने ये नया बुरश लिया है, और इसको हम इस तरह से साफ करेंगे, ब अगर आपके पास ब्रश नहीं है, तो आप ये ले लें, यू ना बरतन माजने वाला है, ये आयरन का, इससे भी आप इसको रगड सकते हैं, ठीक है, तो इस तरह से हम इसको साफ करके, बहुत अची तरह से फिर काटेंगे, और फिर बताएंगे आपको किसमें क्या-क्या ए और इनको ऐसे काटेंगे, पहले दो पीस करेंगे, फिर इसके दो पीस करेंगे, फिर इस तरह से, इस तरह से करेंगे, हमारे काटनी की आदत इसी तरह से है, जो कुछ भी हम कटिंग करते हैं, हमें ये इजी लगता है, वरना आप काटनी को इस तरह से काट सकते हैं, इस तर करना जरूरी है वेजिस का शेव यही होता है यह सारे हम काटेंगे और इनको बॉयल करेंगे पानी बॉयल हो गया बिसमिल्लाह रमाने रही आलू डल दी और इसको हमने पूरा नहीं पकाना फुल डन नहीं करना 90 परसंट पकाना एक टीस्पून इसमें नमक डालेंगे आलू बॉयल हो गया है लेकिन यह पूरे नहीं होगे देखे थोड़ी से कसर है इसमें इसमें मसाले यह डालेंगे हम चावल का आठा लिया है हमने एक टेबिल स्पून कॉन फिलार लिया है दो टेबिल स्पून मैदा ली है तीन टेबिल स्पून कुटी भी मिर्चे ली है एक टेबिल स्पून, दो चुटकी नमक लिया है, आदर टी स्पून, गार्लिक पॉडर लिया है, एक क्यूब डालेंगे हम, यह चिकन क्यूब्स है, जो बजार में आराम से मिल जाती है, लेकिन हमारे जो वेजिटेरियन फिरेंड्स हैं, वो इसमें यह न डालें, तो थोड़ा स अजीनो मुतो, दो चुट की अजीनो मुतो डालें, और ऐगानो है, एक टेबिल स्पून, पानी लिया हमने दो कप, अब देखते हैं इसमें कितना पानी जाएगा, थोड़ा सा पानी डालेंगे, फेस को डालेंगे, थोड़ा सा, यह मसाली भी डालेंगे समें, और यह भी अब इसमें यह सारी चीजे भी डाल देंगे अब गाड़ानी बनाना इसको हाज से क्यूप्स को तोड लेंगे अब पानी में भी इसे रख सकते हैं थोड़ी देर उसके बाद मिक्स कर लें इसमें हमने तीन कप तेल डाला इसमें बिसमिल्लाहरमाने रहीं इस तरह से डालना इसमें डिप करना और फिर इसको निकालना और इसमें डाल देना सारे इसी तरह से बना लेंगे अगर आप फ्राइक करना नहीं चाहते बेक करना चाहते तो आप यह करिए कि जो हमने बेटर बनाया था तो पानी थोड़ा सा कम कर दें और दो टेबिल स्पून और अलिव यह कुटिंग ओई डालने और बेक करने 180 पर 20-25 मिन बाके सारा प्रोसीजर यही रहेगा अल्हम्दलिल्ला वेजिज रेडी हैं खाने के लिए खाईए बनाईए तो चले दुआओं में मुझे याद रखिएगा अल्ला ताला आपके दस्तों खान हमेशा भरे रखे आमीन फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ इंशालला अल्हाफीज